चलिए सबको गुड इवनिंग। class शुरू करते हैं आज की। एक बार ऑडियो देख लीजिएगा, आवाज़ साफ़ आनी चाहिए सबको, ठीक है? आवाज़ साफ़ आ रही है तो फिर कोई और चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। वी कैन मेक डू, उतने से काम चल जाएगा। तो ये हमारा टास्क था पार्सिंग का जो दिए थे कल आप लोगों को। मार्कर लगाया हुआ है, मार्कर हटा देंगे थोड़ी देर में। तो बच्चे ऑडियो कैसा है कोई बताए, नहीं तो फिर हम चेक करेंगे। चलिए ठीक है, ऑडियो सही है तो class अब कंटिन्यू करते हैं हम लोग। ये आपका पार्सिंग का टास्क था जो दिया गया था कल, तो आई होप सब कुछ करके रखा होगा। चलिए मार्कर हटा दे रहे हैं हम लोग। कहाँ से था ये पता चल जाए। प्रणाम स्वीटी, प्रणाम आपको भी। चलिए सभी को गुड इवनिंग। यही अपना कंटेंट है हमारा यहाँ से। चलिए यह पहला जो टर्म है मैन मेड साउंड्स, तो यहीं से आपका क्या है शुरू हो रहा है ये वाला। तो देखिएगा मैन मेड जो है वो एडजेक्टिव की तरह हम लोग यूज़ करते हैं। साउंड्स आपका नाउन हो गया, साउंड्स आपका क्या हो गया, नाउन हो गया यहाँ पे। The roar of planes, of से दो नाउन को जोड़ रहे हैं, पहला आपका द रोर है, दूसरा आपका प्लेन्स है। द ब्लेयर ऑफ हॉर्न्स, यहाँ पे भी दो नाउन है। उसके बाद है द थंडर ऑफ ट्रक्स, यहाँ पे भी आपके दो नाउन हैं। एंड इंजन्स, तो यहाँ ट्रक्स एंड इंजन्स है, कंजंक्शन के द्वारा इन दो नाउन को आपने जोड़ा है। The thunder of trucks and engines, ठीक है, ये भी आपका नाउन है। आगे देखते हैं the baying of a crowd, दो नाउन है, फिर दोनों को जोड़ने के लिए आप ऑफ का प्रयोग कर रहे हैं।
आर यूजुअली अगली, यह बी वर्ब का रूप है। बी वर्ब के साथ एक्टिव वॉइस में भी फोर, पैसिव वॉइस में भी थ्री, एडजेक्टिव या फिर नाउन आ सकता है। यहाँ पे हमने एडजेक्टिव का प्रयोग किया है और इस एडजेक्टिव के लिए यूजुअली आया है जो कि आपका एडवर्ब हो गया। तो यहाँ तक सबको समझ में आ रहा होगा। रोज़ का ये टास्क है, करके रखा करो तुम लोग, करके रखोगे ना टास्क तो कंपेयर कर दोगे कि कहाँ तक सही था कहाँ गलत था। इससे एक आइडिया लगता है और यही आइडिया क्या है ना आपको क्लोज टेस्ट, COMMON ERROR सब बनाने में काम आता है। आइडेंटिफिकेशन बहुत ज़रूरी है, ठीक है। आगे है बट सम गिफ्टेड ह्यूमंस, तो बट आपका कंजंक्शन हो गया, सम आपका एडजेक्टिव हो गया, गिफ्टेड भी आपका एडजेक्टिव हो गया। ये दोनों एडजेक्टिव्स ह्यूमंस नाउन के लिए आ रहे हैं, ठीक है। और ये पूरा जो टर्म है ये आपका क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया, हैव आपका ऑक्सिलरी वर्ब हो गया और ट्राइड भी थ्री आपका मेन वर्ब हो गया, ठीक है। आ, इतना मिटा देते हैं हम, वो मिटाना ज़रूरी है क्योंकि अगर नहीं मिटाएंगे ना तो फिर क्या क्लियर पता नहीं चलेगा, आप डिस्टिंग्विश नहीं कर पाइएगा, डिफ्रेंसिएशन में दिक्कत होगी। जिसको ज़रूरत लगे स्क्रीनशॉट ले लोगे या फिर पॉज करके बाद में वीडियो में क्या है कंपेयर कर सकते हो। चलिए आगे देखा जाए। Have tried to do something, तो ट्राई टू डू समथिंग होता है, तो यहाँ पे टू है आपका प्रीपोजिशन और राइज आपका वर्ब का पहला रूप है एबव। तो ध्यान दीजिएगा आप सभी, प्रीपोजिशंस और एडवर्ब में कई बार कंट्राडिक्शन होता है, तो इसको ध्यान रखिएगा हमेशा, ठीक है। एबव आपका प्रीपोजिशन भी होता है और आपका एडवर्ब दोनों तरह से इस्तेमाल होता है, ठीक है, कोई इसमें ज़्यादा फ़र्क नहीं है, वो दोनों तरह से इस्तेमाल होता है, तो इसका ध्यान रखना है, ठीक है। तो राइज एबव इट, तो आप प्रीपोजिशन के रूप में यूज़ कीजिए चाहे एडवर्ब के रूप में यूज़ कीजिए, मीनिंग उसकी क्या रहती है, लगभग सेम होती है। तो यहाँ पर प्रीपोजिशन है, एडवर्ब भी है, यह याद रखिएगा, ठीक है। प्रोनाउन है इट, इसके लिए यह प्रीपोजिशन आपने यूज़ किया है। अगर कोई और प्रोनाउन होता तो आप डिफ्रेंशिएट इसलिए कर पाते। गुड इवनिंग सुचिस्मिता आपको भी, uh, क्योंकि ऑब्जेक्टिव केस आता है प्रीपोजिशन के बाद जब भी आता है तो ऑब्जेक्टिव केस आता है, लेकिन इट का ऑब्जेक्टिव केस भी इट लिखा जाता है, इसलिए आप यहाँ पे फ़र्क नहीं कर पाए। तो अगर कोई और प्रोनाउन होता तो आप आसानी से पकड़ लेते हैं, ठीक है। बाय फिर आपका प्रीपोजिशन है।
डूइंग समथिंग तो वर्ब का चौथा रूप है, ग्रेट आपका एडजेक्टिव है और म्यूज़िक आपका नाउन है और यह जो वर्ब है इसके लिए यह ऑब्जेक्ट हो जाएगा, ठीक है, by creating great music. And we must not scorn the Elsorans, ठीक है, सबकी मीनिंग बताएंगे जब रीडिंग कराएंगे तो, अभी सर पार्सिंग कर रहे हैं। एंड आपका कंजंक्शन है, वी आपका सब्जेक्ट हो गया, मस्ट आपका मॉडल वर्ब है, नॉट आपका एडवर्ब है, स्कॉर्न आपका वर्ब का पहला रूप है, क्यों? क्योंकि मॉडल वर्ब के साथ हम लोग वर्ब के पहले रूप का यहाँ यूज़ करेंगे। द एल्सोरांस, तो आपको आर्टिकल द प्रयोग कर रहे हैं तो मीनिंग आए या ना आए, कम से कम आप क्या है इतना तो जज कर ही सकते हैं कि भाई यह क्या होगा, नाउन होगा हमारा, ठीक है, तो इसमें दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपको, ठीक है, कि यह आपका नाउन है। आगे है दोज हु, इतना मिटा देते हैं बाबू। दोज आपका डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन है यहाँ पे, हु आपका रिलेटिव प्रोनाउन है, तो हु दोज के लिए आ रहा है क्योंकि दो, गुड इवनिंग भूमिका, तो दोज क्योंकि प्लूरल है तो हु भी आपका प्लूरल हो गया, तो इसके साथ हमने क्या है वर्ब के पहले रूप का प्रयोग किया है। बिना ऑक्सिलरी के दो ही वर्ब हो सकता है, वर्ब का पहला रूप, वर्ब का पांच, मतलब प्रेजेंट सिंपल या पास्ट सिंपल। तो यहाँ पे पास्ट सिंपल होता तो वी टू होता जब, यानी केम, तो कन्फर्म है कि यह क्या है प्रेजेंट सिंपल है, और प्रेजेंट सिंपल में है तो ये वर्ब का पहला रूप है, और दोज प्लूरल है इसलिए भी वन यूज़ किया है, ठीक है। दोज हु केम डाउन, तो कम डाउन आपका फ्रेजल वर्ब का हिस्सा हो गया, कम और डाउन मिलकर के। हार्ड आपका एडवर्ब हो गया जो इस फ्रेजल वर्ब के लिए आ रहा है। ऑन आपका प्रीपोजिशन हो जाएगा, देयर हो जाएगा आपका पॉजिटिव एडजेक्टिव, ऑर्गन पेडल्स आपका हो जाएगा कंपाउंड नाउन, दो शब्दों से मिलकर, दो या दो से अधिक शब्दों से मिलकर बने नाउन को कंपाउंड नाउन कह रहे हैं यहाँ पे हम लोग। और आपका कंजंक्शन है, एमुलेट वर्ब का पहला रूप है, सिसाडाज आपका नाउन है, विथ आपका प्रीपोजिशन है, देयर है आपका पॉजिटिव एडजेक्टिव, नाउन चाहिए, वायलिन प्लेइंग यहाँ पे कंपाउंड नाउन हो गया, ठीक है। तो अगर कहीं डाउट है तो पूछ लो, नहीं तो अब हम पढ़ाना शुरू करेंगे। और रोज़ खुद से करके रखा कीजिए, जो नए बच्चे हैं, आई होप कुछ नए होंगे, तो उन नए बच्चों को हम बता दे रहे हैं कि जो आपका जो भी बुक या जो भी मटेरियल चल रहा होता है ना, उसका पीडीएफ आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइएगा तो सबसे पहली लाइन में ही लिंक होगा। तो इतना हो गया है, और आई होप तुम लोग शेयर कर रहे होगे सबसे, शेयर करोगे तभी तो जनसंख्या बढ़ेगी, जनसंख्या बहुत ज़रूरी है। It's all about a number game, ठीक है, संख्या रहनी ज़रूरी है। बट आप लोगों का प्रयास दिखता है, कुछ ना कुछ तो बढ़ ही रहा है, कम ही सही लेकिन बढ़ रहे हैं लोग, दो चार पाँच छः पर डे बढ़ रहे हैं। और भी प्रयास कीजिए आप अपनी तरफ से, हम अपनी तरफ से प्रयास कर रहे हैं। चलो आगे देखते हैं बच्चा। अब यहाँ पे क्या है, रीडिंग करनी है, मीनिंग निकालनी है। अगर आपने खुद से मीनिंग निकाल के रखी है तो कंपेयर करके देखेंगे आपके और हमारी मीनिंग में कितना का फ़र्क है और कहाँ पे आपसे मिस हुआ। डिक्शनरी का आप यूज़ करने के लिए स्वतंत्र हैं, आप डिक्शनरी का प्रयोग कीजिए, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। और मतलब आप ध्यान देंगे ना तो धीरे धीरे सीख जाइएगा, उतना मुश्किल नहीं होता है। आप डिक्शनरी का प्रयोग कीजिए और आप देखिएगा मीनिंग तो आपको धीरे धीरे समझ में आएगा। चलिए देखा जाए। अब यहाँ पे पहला है मैन मेड साउंड्स। तो बहुत सारे ऐसे साउंड होते हैं जो क्या होता है, मैन मेड होता है। आप एक एडजेक्टिव की तरह यूज़ कीजिएगा, नेचुरल का उल्टा होता है मैन मेड, ठीक है। तो एक तो हो गया नेचुरल कोई भी चीज़, और उसका उल्टा हो गया आपका मैन मेड, यानी जो प्रकृति में खुद से उत्पन्न होता है वो नेचुरल, और जो हम बनाएंगे वह हो जाएगा आपका मैन मेड। ये इसका डिफ्रेंसिएशन है। तो मनुष्य के द्वारा बनाए गए sound, the sounds created by man, the roar of planes, जैसे कि हवाई जहाज़ के उड़ने से जो गरज होती है, हॉर्न, यहाँ पे ये सारे जो टर्म्स हैं ना, ये सारे जो नाउन हैं, यह साउंड का रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं जो उस ऑब्जेक्ट से निकलता है। जैसे प्लेन से जो आवाज़ निकलती है रोर, हॉर्न से जो आवाज़ निकलती है उसके लिए ब्लेयर, ट्रक से जो आवाज़ निकलती है उसके लिए थंडर, और क्राउड के चिल्लाने के लिए बेइंग शब्द का हमने क्या किया है, प्रयोग किया है, ठीक है। तो ये सारे जो शब्द हैं जिनको हम सर्कल कर रहे हैं, ये सभी साउंड को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है। तो कह रहा है कि मनुष्य के द्वारा जो भी साउंड क्रिएट किए जाते हैं, चाहे हवाई जहाज़ों की गरज हो, चाहे हॉर्न्स का बजना हो, चाहे ट्रक के चलने से जो आवाज़ होती है, या फिर इंजन्स के चलने से जो आवाज़ होती है, या फिर द बेइंग ऑफ क्राउड, जब भीड़ हल्ला करती है ना तो उसे बेइंग ऑफ क्राउड कहते हैं, आर यूजुअली अगली। तो ये सारी जो आवाज़ें होती हैं वो सुंदर नहीं होती हैं, बदसूरत होती है। तो बदसूरत कहने का मतलब कान के लिए बदसूरत होंगी, यानी कान को अच्छी नहीं लगती होंगी। बट सब गिफ्टेड ह्यूमन, लेकिन कुछ ऐसे ह्यूमन होते हैं जो गिफ्टेड होते हैं। गुड इवनिंग प्रभाकर। गिफ्टेड कहने का मतलब है uh, जिनको क्या है ना, कुछ विशेष गुण मिला हुआ ईश्वर की तरफ से, वैसे लोगों को गिफ्टेड कहते हैं, ठीक है। गिफ्टेड कहने का मतलब समझ गए ना, जिसको क्या है कुछ स्पेशल एबिलिटी मिली हुई हो, कोई काम करने में बहुत ज़्यादा दक्ष हो तो आप कहेंगे गिफ्टेड है। Have tried to rise above it by creating great music, लेकिन बहुत सारे साउंड है, साउंड धीरे आ रहा है प्रभाकर। एक्चुअली क्या है ना कि आजकल थोड़ा क्या है कि हमारा भी गला बैठा हुआ है, चलो कोई बात नहीं, अब आवाज़ सही होगी होगी, ठीक है। लेकिन कुछ गिफ्टेड ह्यूमंस हैं, कुछ ऐसे ह्यूमन बीइंग्स हैं जो क्या है गिफ्टेड हैं, जिनके पास विशेष गुण है। Have tried to rise above it by creating great music, तो उन्होंने क्या है इससे ऊपर उठ करके बहुत बढ़िया म्यूज़िक क्रिएट किया है। And we must not scorn the also rans, और हमें क्या है we must not scorn the also rans, यानी वह लोग जो सफल नहीं हो पाए उन्हें देख करके हमें स्कॉर्न नहीं करना चाहिए, यानी हमें उनसे घृणा नहीं करनी चाहिए। तो यहाँ पे एक शब्द है ऑल्सो रैन, तो ऑल्सो रैन का मतलब समझा देते हैं। अब पढ़िएगा इसको तो आपको थोड़ा समझ में आएगा। ऑल्सो रैन लिखा हुआ है, कहने का मतलब आ, जैसे अच्छा ठीक है, आपने कोई परीक्षा दी होगी तो मान लीजिए कि आप परीक्षा में जब पार्टिसिपेट करते हैं तो आपका रिज़ल्ट नहीं आता है, तो आप कहेंगे ना कि हम भी भरे थे, ऑल्सो पार्टिसिपेटेड, कि हम भी पार्टिसिपेट किए थे, यानी आप सफल नहीं हो पाए। तो ऑल्सो रैन का मतलब कि हम भी दौड़े थे उस दौर में लेकिन हम जीते नहीं, ठीक है। तो यही है ऑल्सो रैन्स। तो हमें क्या है, मतलब कुछ लोग हैं जो इस कार्य में सफल नहीं हो पाए होंगे, तो असफल लोगों के लिए यहाँ पे शब्द यूज़ किया गया है ऑल्सो रैन्स, ठीक है, यानी ये भी दौरा था, इसने भी कोशिश की थी, यह भी प्रतियोगिता में था। Those who come down hard on their organ pedals और emulate cicadas with their violin playing, ठीक है। और तो कौन से लोग हैं जो ऑल्सो रैन्स हैं, मतलब जो कोशिश करते हैं बट सफल नहीं हो पाते संगीत क्रिएट करने में, वह जो पैर ज़्यादा कस के पटकते हैं अपने ऑर्गन के पैडल्स पे, या फिर वह लोग जो वायलिन बजाते हैं तो बजाते तो वायलिन है लेकिन एमुलेट होती है किसकी आवाज़, यानी वो किसकी आवाज़ की नकल कर पाते हैं, सिसाडास। तो सिसाडास ततैया होता है एक तरह का, एक कीड़ा होता है, ठीक है ना, सिसाडा। तो हमने मतलब उसका चित्र आपके लिए सर्च करने की कोशिश की है, चलिए बता देते हैं, ठीक है। सिसाडा, तो जो सिसाडा होता है ना, तो वो उसकी तरह आवाज़ निकालते हैं, यानी वो वायलिन बजाते हैं बट उसमें सफल नहीं हो पाते हैं, कोशिश तो उनकी रहती है वायलिन बजे लेकिन आवाज़ ऐसी निकलती है, ठीक है। तो इसी जीव को सिसाडा कहते हैं, ठीक है। और यह अपनी मतलब अच्छी आवाज़ के लिए नहीं जाना जाता, ठीक है, मधुर आवाज़ के लिए नहीं जाना जाता। तो वैसे लोगों में से हमारा लेखक भी था जो क्या है म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट बजाने में सक्षम नहीं था, हमारा गरीब आदमी बेचारा। तो आगे चलते हैं।
Although I was quite popular at Bishop Cotton's, Bishop Cotton's यहाँ पे स्कूल की बात हो रही है, सीधे एपोस्ट्रोफेस लगा करके क्या है छोड़ दिया गया है, पूरा बताने की ज़रूरत नहीं समझी गई है। uh, वैसे तो मैं काफ़ी पॉपुलर था बिशप कॉटन में, यानी बिशप कॉटन स्कूल में। आफ्टर उमार्स डिपार्चर, उमर के जाने के बाद I did not have many close friends. तो पॉपुलर होने के बावजूद उमर करके कोई बच्चा रहा होगा, उसके जाने के बाद मेरे बहुत ज़्यादा क्लोज फ्रेंड्स नहीं बने, नज़दीकी मित्र नहीं बने। There was of course young A, young A करके कोई बच्चा रहा होगा, वह था my junior by two years, वो मेरा दो साल का जूनियर था। Who followed me everywhere, वो मुझे हर जगह मेरे पीछे पीछे जाता था। Until I gave in and took him to the pictures in town, जब तक कि मैंने हार नहीं मान ली। गिव इन फ्रेजल वर्ब होता है, यहाँ पे पास्ट फॉर्म यूज़ किया गया उसका, और उसको फिल्म दिखाने सिनेमा हॉल नहीं ले गया, और फेड हिम, और उसको खाना नहीं खिलाता था। एट द टक शॉप, जहाँ पे टक शॉप का मतलब होता है वो छोटी सी दुकान जिसे हम लोग गुमती कहते हैं अपनी भाषा में, जहाँ पे चाय, पान, बीड़ी, बिस्किट, चॉकलेट, मतलब कोई व्यक्ति अपनी ससुराल जाता है तो चौक चौराहे पे यहीं से क्या करता है, बिस्कुट खरीदता है गांव के बच्चों के लिए, चॉकलेट खरीदता था पहले। ससुराल का हमें इसलिए अनुभव है क्योंकि पापा जब हमें लेके नानी घर जाते थे तो वो भी यहीं से बिस्कुट चॉकलेट खरीदते थे, ठीक है। तो उसी छोटी दुकान को हम लोग क्या कहते हैं, टक शॉप कहते हैं। तो वह मेरे पीछे लगा रहता था, वो फॉलोड मी एवरीवेयर, जब तक कि हम हार मान करके उसको फिल्म दिखाने नहीं ले जाते या फिर टक शॉप से उसको कुछ खरीद करके नहीं दे देते थे। कहानी का मतलब होता है ना कि अगर आप उसका एग्जैक्ट मीनिंग निकालने में सक्षम हो पाते हैं तब जा कर के आपको लगेगा ना कि थोड़ा बहुत मेरा रीडिंग पे कमांड हुआ है, इसलिए हम कहानी पढ़ाते हैं। क्योंकि न्यूज़पेपर में क्या होता है कि थोड़ा ऊंचा नीचे भी रह जाता है ना, तो आदमी को लगता है चलो लगभग तो काम चल गया हमारा। बट कहानी में क्या है कि जब तक एग्जैक्ट मीनिंग नहीं पता चलती तब तक हम लोग रिवाइंड फॉरवर्ड पॉज करके लेकिन जानना चाहते हैं कि बोला क्या गया है, ठीक है। चलिए आगे देखा जाए। There were just one or two boys who actually read books for pleasure. वहाँ सिर्फ एक या दो ही बच्चे ऐसे थे जो खुशी के लिए किताबें पढ़ते थे, जैसे कि हम हैं एक गरीब आदमी, आप लोग मजबूरी में यहाँ रीडिंग करें, हम मन लगाने के लिए। We tend to think of that era as one when there were no distractions such as television, computer games and the like. Uh, we tend to think of, और हम लोग सोच के चलते हैं उस युग के बारे में, उस समय के बारे में, एज वन कि वह एक ऐसा समय था when there were no distraction, जिस समय ध्यान बटाने के लिए कोई चीज़ नहीं थी, जैसे कि television, computer games and the like. And the like का मतलब इस तरह की अन्य चीज़ें।
But reading has always been a minority pastime. तो रीडिंग जो रहा है ना एक माइनॉरिटी पास टाइम रहा है। माइनॉरिटी पास टाइम कहने का मतलब है समय काटने का एक ऐसा ज़रिया जिसको फॉलो करने वालों की संख्या बहुत ज़्यादा नहीं थी, यानी हमेशा रीडिंग करने वाले लोगों की संख्या एज अ पास टाइम काफ़ी कम रही है। People say children don't read any more. लोगों का कहना है, लोग कहते हैं कि बच्चे अब पढ़ते नहीं हैं। ये बिल्कुल सही है, इसलिए आप लोगों को क्या है ना कि एक टीचर ऑनलाइन पढ़ा रहा है बैठ करके, आप अपना समय रीडिंग के लिए दे रहे हैं जो कि एक बेसिक एक्टिविटी है that should have been done since our childhood, जो हम लोग बचपन से करते आना चाहिए थे। This may be true of the vast majority, यह एक बड़े समूह के लिए, बड़े मेजॉरिटी के लिए यह बात सत्य हो सकती है। But I know many boys and girls, लेकिन मैं बहुत सारे लड़के लड़कियों को जानता हूँ who enjoy reading far more than I encountered when I was a school boy, जो रीडिंग को पसंद करते हैं फार मोर देन, उससे काफ़ी अधिक जितना मैं पसंद किया करता था जब मैं एक स्कूल का छात्र था। इन those days, उन दिनों, there were comics and the radio and the cinema. उस समय भी हमारे सामने में रेडियो था, सिनेमा था और कॉमिक्स। कॉमिक मतलब होता है चित्रकथा, वह कहानी की किताबें जिनमें चित्र होता है। I went to the cinema, मैं सिनेमा जाता था वेन एवर आई कुड, जब भी मुझे समय मिलता था। But did but that did not keep me from reading almost everything that came my way, लेकिन वह मुझे कभी पढ़ने से रोक नहीं पाया। Almost everything that came my way, जो भी चीज़ मुझे मिलती थी मैं उसे पढ़ जाता था। And so it is today, और आज भी वैसा ही है। Book readers are special people, किताब पढ़ने वाले लोग ख़ास होते हैं। And they will always turn to books as the ultimate pleasure, और वो हमेशा फॉर द वास्ट मेजॉरिटी होगा बच्चा, मेजॉरिटी नाउन है, वास्ट एडजेक्टिव है, ठीक है, और द आर्टिकल है। अल्टीमेट प्लेजर मतलब सबसे अधिक खुशी उनको इसी से मिलती है। Those who do not read are the unfortunate ones, और जो लोग नहीं पढ़ते हैं वो बदकिस्मत लोग हैं। There is nothing wrong with them, ऐसे उनके साथ कुछ गलत नहीं है, उनमें कुछ कमी नहीं है। But they are missing out on one of life's compensations and rewards, लेकिन वह क्या है ना, ज़िंदगी की जो एक बहुत अच्छी चीज़ है, बहुत खूबसूरत चीज़ है, बहुत सुंदर चीज़ है, उससे क्या है वंचित रह जा रहे हैं, उसमें मिस कर रहे हैं। A great book is a friend that never lets you down, एक अच्छी किताब एक ऐसे मित्र की तरह होती है that never lets you down, जो कभी आपको निराश नहीं करती है। लेट डाउन का मतलब होता है निराश करना, किसी को डिसअपॉइंट करना। You can return it to it again and again, आप बार बार इसके पास जा सकते हैं, इसे पढ़ सकते हैं। And the joy first derived from it will still be there, और पहली बार पढ़ के जो मज़ा आया होगा वो इस बार भी आपको आएगा।
ऑफ द वास्ट मेजॉरिटी, ठीक है बाबू, ट्रू नाउन है। This may be true of the vast majority, of से दोनों टुकड़ों को आप जोड़ रहे हैं, ठीक है, और यह नाउन है आपका। तो ट्रू ऑफ समथिंग होता है, ट्रू अबाउट समथिंग या ट्रू ऑफ समथिंग। एक्चुअली क्या है ना कि हम लोग मीनिंग नहीं जानते हैं ना कई बार शब्दों की, तो हमें क्या होती है, सबसे अधिक दिक्कत आती है, ठीक है। तो अगर आप डिक्शनरी में कभी मीनिंग देखिएगा तो ट्रू के साथ आप ऑफ का प्रयोग देखिएगा तो आपको आइडिया लग जाएगा कि it is true of, true about, true for, true to, ये सारी चीज़ें यूज़ होती हैं। तो यह इसके बारे में भी सत्य है, ठीक है। This may be true of the vast majority, तो का का मीनिंग है, तो यह बात एक वास्ट मेजॉरिटी के बारे में सत्य है, के बारे में कही जा सकती है। तो मेजॉरिटी नाउन है, वास्ट एडजेक्टिव है, द आर्टिकल है। I think it is fair to say, और मुझे लगता है कि यह कहना सही होगा, that when I was a boy, जब एक मैं बच्चा हुआ करता था, reading was my true religion, reading ही मेरा धर्म हुआ करता था। तो आ, किसी का ट्रू रिलीजन कहने का मतलब वह चीज़ जिसमें उसको सबसे अधिक रुचि हो। It help me to discover my soul, और इससे मुझे अपनी आत्मा को पहचानने में मदद मिली कि मैं एक्चुअली हूँ कौन, मैं हूँ क्या, मतलब खुद को आइडेंटिफाई करने में उसको क्या मिली, लेखक को मदद मिली। चलिए, तो ये कहानी हमारी ख़त्म हो गई। अगली कहानी जो पढ़नी है वो हम आपको आज मार्क कर देते हैं और उसमें क्या पार्स करके कल लाना है वो भी बता देते हैं। और फिर वही रिक्वेस्ट आपसे, आप शेयर करते रहें इस चैनल को, और तभी क्या है ना कि हम भी कंटिन्यूटी मेंटेन कर पाएंगे, हमें भी मोटिवेशन मिलना चाहिए। चलिए कहानी देखते हैं, कौन सी कहानी है अगली। अप्रैल इन लैंडोर, ये कहानी हम लोग कल पढ़ेंगे बच्चा। और ये रहेगा अपना जो है ना, ये रहेगा अपना टास्क, यहाँ से लेकर यहाँ तक, स्विफ्ट से लेकर के साइट तक, ये कल का पार्सिंग का टास्क है, ठीक है। आई होप सब कोई करके लाएंगे। और उसके अलावा द हिंदू के फ्रंट पेज की पहली न्यूज़ की पहली पैराग्राफ तो अपना है ही टास्क का हिस्सा, जिसको अलग से बताने की ज़रूरत नहीं है। चलिए, तो आज का अखबार निकालते हैं हम लोग। चलिए सभी लोग आ जाइएगा, सबको अपना अपना न्यूज़पेपर अगर है आपने करके रखा है, जिनको जिनको मैं आ, करना हो मैच वो अपना निकाल लीजिए।
चलिए अब देखते हैं। PM asks prime minister and it's your subject. Verb का पांचवा रूप, क्योंकि सिंगुलर है प्राइम मिनिस्टर तो वर्ब का पांचवा रूप। स्टेट्स आपका ऑब्जेक्ट हो गया, नाउन है, प्लूरल नाउन, उसके बाद कॉम्प्लीमेंट है टू प्लस we one. Plan आपका नाउन है, फॉर आपका प्रीपोजिशन है, स्टैगर्ड आपका एडजेक्टिव है और एंड आपका नाउन है, टू आपका प्रीपोजिशन है, लॉकडाउन आपका नाउन है। तो मीनिंग समझा देते हैं हम इन सभी टर्म्स की ताकि आपको दिक्कत ना हो। इस वाक्य की मीनिंग क्या हुई। प्रधानमंत्री ने राज्यों से पूछा कि आप सजेस्ट कीजिए plan for staggered end to lockdown, ताकि धीरे धीरे इस लॉकडाउन को क्या है, ख़त्म किया जा सके। यानी सरकार ने खुद को तैयारी का मौका देने के लिए यह लॉकडाउन लगाया ताकि बीमारी तेज़ी से ना फैले और सरकार अपना इंफ्रास्ट्रक्चर इस लायक बना सके कि इस बीमारी से लड़ा जा सके। तो राज्य सरकारों से सरकार ने पूछा है कि आप प्लान बताइए कि किस तरह से हम इस लॉकडाउन को धीरे धीरे स्टैगर्ड मैनर में एंड कर सकते हैं, धीरे धीरे ख़त्म कर सकते हैं, क्योंकि ये परमानेंट तो हो नहीं सकता कि आज से भारत बंद तो हमेशा के लिए बंद, कभी ना कभी तो ये लॉकडाउन खोलना पड़ेगा। तो कैसे खोलेंगे उसके लिए सबसे सजेशन मांगा गया है। अपॉइंट ये वर्ब का पहला रूप है। डिजीज सर्वेलेंस ऑफिसर ये आपका कंपाउंड नाउन हो गया बच्चा, एक से अधिक शब्दों से मिलकर बना। इन ऑल डिस्ट्रिक्ट्स में इन आपका प्रीपोजिशन हो गया, ऑल आपका एडजेक्टिव हो गया, ऑल के साथ प्लूरल नाउन आया है यहाँ पे। आगे देखेंगे कोलैट डेटा, कोलैट आपका वर्ब का पहला रूप है, डेटा आपका प्लूरल नाउन है, ऑब्जेक्ट का यहाँ काम करेगा। फ्रॉम प्राइवेट लैब्स, फ्रॉम आपका प्रीपोजिशन हो गया, प्राइवेट आपका एडजेक्टिव हो गया और लैब्स आपका नाउन हो गया। तो यहाँ पे कहा जा रहा है डिजीज सर्वेलेंस ऑफिसर्स की नियुक्ति कीजिए इन ऑल डिस्ट्रिक्ट, सभी ज़िलों में, and collate data from private labs, और डेटा इकट्ठा कीजिए प्राइवेट लैब से, जो भी प्राइवेट लैब्स है जहाँ पे जांच होती है वहाँ से क्या कीजिए आप डेटा इकट्ठा कीजिए। अब हम लोग पहला पैराग्राफ देख लेते हैं इसका, जो जितना भी बड़ा हो। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी, ये पूरा आपका नाउन है, सब्जेक्ट की तरह काम करेगा। एट यहाँ पे आपका यह प्रीपोजिशन है।
हिज आपका पॉजिटिव एडजेक्टिव है, पॉजिटिव एडजेक्टिव के साथ नाउन आना चाहिए, तो वीडियो कॉन्फ्रेंस आपका नाउन है और इस नाउन की खासियत बताने के लिए एडजेक्टिव जो हमने यूज़ किया है वह है सेकंड। सेकंड आपका क्या है यहाँ पे, एडजेक्टिव का काम कर रहा है। ठीक है, आगे देखते हैं। विथ चीफ मिनिस्टर्स में विथ आपका प्रीपोजिशन है, चीफ मिनिस्टर्स आपका नाउन है, प्लूरल नाउन है यहाँ पे। आगे देखेंगे ऑन थर्सडे, ऑन आपका प्रीपोजिशन है, प्रीपोजिशन ऑफ टाइम, और आपको पता है कि प्रीपोजिशन ऑफ टाइम में ऑन का जब प्रयोग करते हैं तो उसके साथ डे या डेट आता है। थर्सडे आपका डे है। टोल्ड वर्ब का दूसरा रूप हो गया, और देम दे का ऑब्जेक्टिव केस है, यहाँ ऑब्जेक्ट की तरह यूज हो रहा है, दे प्रोनाउन का ऑब्जेक्टिव केस है। ठीक है, दैट आपका कंजंक्शन है यहाँ पे, दैट यहाँ पे आपका क्या है, कंजंक्शन है। इट आपका इंट्रोडक्टरी प्रोनाउन है। इंट्रोडक्टरी प्रोनाउन में हम लोग क्या करते हैं, बाद में कोई टर्म यूज़ करना होता है उसको इंट्रोड्यूस इट से करते हैं। जैसे it is a beautiful day, तो इट आ रहा है डे के लिए जो कि वाक्य में बाद में आ रहा है, तो इट आपका प्रोनाउन है, इंट्रोडक्टरी प्रोनाउन कहते हैं इट को। वाज, इट के साथ वाज का प्रयोग करें क्योंकि यह सिंगुलर है, थर्ड पर्सन, तो वाज लगेगा। इम्पॉर्टेंट टू, तो इट वाज इम्पॉर्टेंट टू, तो इम्पॉर्टेंट आपका एडजेक्टिव है। टू फॉर्मुलेट अ कॉमन, तो टू प्लस भी वन है। अ कॉमन एग्जिट स्ट्रैटेजी, तो एग्जिट स्ट्रैटेजी आपका कंपाउंड नाउन है, कॉमन आपका एडजेक्टिव है और ए आपका आर्टिकल है। To ensure to plus V one. Staggered reemergence of the, तो रीइमर्जेंस आपका नाउन है जिसके लिए स्टैगर्ड एडजेक्टिव का प्रयोग कर रहे हैं हम लोग। ऑफ द पॉपुलेशन, ऑफ से दो नाउन को जोड़ रहे हैं, पहला इमरजेंस हो गया, दूसरा हो गया आपका पॉपुलेशन, और इसके लिए आर्टिकल द आया है, प्रीपोजिशन ऑफ आया है। इतना मिटा देते हैं। तो इससे क्या हो जाता है ना, आपको थोड़ा आसानी रहती है पार्सिंग करने में। पार्सिंग खुद से भी करके आया कीजिए, हमेशा खुद से कीजिएगा ना तो आपको आ, समझने में आसानी रहेगी। ठीक है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब अगला जो टर्म है हमारा वह वंस है। तो वंस आपका यहाँ पे कंजंक्शन की तरह यूज़ हुआ, वंस आपका एडवर्ब भी है, बट यहाँ पे वंस आप जो यूज़ करें वो कैसे यूज़ करें, कंजंक्शन की तरह यूज़ करें। वंस कंजंक्शन है, इसकी पहचान है कि वंस के बाद एक क्लाउज है और क्लाउज में कम से कम एक सब्जेक्ट जो कि यहाँ पे नाउन की तरह यूज़ हुआ है और एक फाइनाइट वर्ब होना चाहिए। ठीक है, यही इसकी पहचान है।
तो आई होप आप लोग इतना करके आए होंगे। तो पार्सिंग हमेशा टैली कर लिया कीजिए जो आप करते हैं उससे कि आपने क्या किया था, हमने क्या किया था, और फिर जो आपने मीनिंग निकाली उस मीनिंग को कंपेयर कर लीजिए कि आप क्या अर्थ निकाल रहे हैं, हमने क्या बोला, और धीरे धीरे अपनी रीडिंग इंप्रूव करनी है, तभी जा कर के जो अपना कोर है, जो हमारा कोर स्ट्रेंथ है वो डेवलप होगा, ठीक है। और शेयर ज़रूर करो बच्चा, ठीक है, हमारा भी कोर स्ट्रेंथ डेवलप होना चाहिए। एक महीने में हम लोगों ने क्या है तकरीबन साढ़े चार सौ के करीब लोग यहाँ पे जोड़े हैं और we have to increase that. और ये तभी संभव है जब आप क्या है ना अपने दोस्तों को सबको सजेस्ट कीजिए, अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स के द्वारा क्या है ना इसको शेयर कीजिए। आई होप इतना करेंगे आप सभी। अब मीनिंग बता करके आज के लिए एंड करते हैं सेशन को। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी आपके सब्जेक्ट हो गया। At his second video conference, अपनी दूसरे वीडियो कॉन्फ्रेंस में विद चीफ मिनिस्टर्स, जो उन्होंने किसके साथ किया था, चीफ मिनिस्टर्स के साथ किया था, ऑन थर्सडे, थर्सडे को टोल्ड। तो देखिएगा सब्जेक्ट यहाँ पे था, वर्ब यहाँ जा कर के आया है, ठीक है। तो उनसे उन्होंने कहा, वर्ब का दूसरा रूप है, पास्ट सिंपल की बात हो रही है, दैट इट वाज इम्पॉर्टेंट कि यह ज़रूरी है, यह ज़रूरी है या ज़रूरी था क्योंकि पास्ट में है, to formulate a common exit strategy, कि हम एक एग्जिट स्ट्रैटेजी बनाएं। तो फॉर्मुलेट का मतलब होता है बनाना, और कॉमन एग्जिट स्ट्रैटेजी का मतलब है इस लॉकडाउन से एग्जिट करने के लिए एक रणनीति बनानी है, कॉमन जो सबके लिए कॉमन हो, सभी स्टेट्स के लिए कॉमन हो। To ensure staggered reemergence of the population, ताकि जो हमारी जो जनसंख्या है हमारी वह धीरे धीरे रीइमर्ज हो, फिर से सड़कों पे आए, बट स्टैगर्ड मैनर में। स्टैगर्ड का मतलब धीरे धीरे। वंस द लॉकडाउन एंड्स, एक बार जब लॉकडाउन ख़त्म होगा तो जब जनता सड़क पे जाए तो स्टैगर्ड मैनर में जाए, धीरे धीरे जाए, और इसके लिए क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए यह बनानी है। यही बात की गई जो थर्सडे को हुई थी वीडियो कॉन्फ्रेंस सभी राज्यों के चीफ मिनिस्टर्स के साथ। तो इतना रोज़ कर लेना है। आज का एडिटोरियल बना के कवर मतलब हमने दे दिया है, ठीक है, उसका पीडीएफ डाल देंगे। आज हम डिस्कस नहीं कर पाए क्योंकि आज हम फ्री नहीं थे, कल से फिर आपका एडिटोरियल का सेशन रहेगा। आज कोशिश करेंगे रात में एक COMMON ERROR का सेशन, नहीं तो कल अर्ली मॉर्निंग एक COMMON ERROR का सेशन रखें। तब तक के लिए thank you and good night. I hope आपने जितना समय दिया उसका सदुपयोग हुआ होगा।